Alright, in this video will understand S H A two fifty six hash के बारे में। तो लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि हैश क्या होता है। हैश होता है एक फिंगरप्रिंट। अब हमारा फिंगरप्रिंट बनाया किसने, अगर हम थोड़ा सा ध्यान से सोचें तो हम कह सकते हैं कि यार भगवान ने बना बनू के हमको दे दिया है, ठीक है। बट इन डिजिटल वर्ल्ड हमको हर एक फाइल का एक हैश बनाना पड़ेगा, एक फिंगरप्रिंट बनाना पड़ेगा। वो कौन बनाएगा? वो तो हम ह्यूमंस ही बनाएंगे। तो बनाए नहीं, बनाएंगे कैसे? वो बनाएंगे S H A two fifty six hash algorithm की मदद से। S H A stands for secure hash algorithm and two fifty six is the bits it occupy, ठीक है। तो इसी के बारे में हमको जानना है कि एक ह्यूमन का जैसी हैश होता है तो वैसे कई सारे ह्यूमन के कई सारे हैश होते हैं, तो उसी तरह से डिजिटल वर्ल्ड में भी हैश होते हैं जो S H A two fifty six algorithm इसको बनाता है, ठीक है। तो उसी के बारे में हमको जानना है कैसे बनती है। मैं आपको एक वेबसाइट की तरफ लेके चलता हूँ और मैं आपको चीज़ें दिखाता हूँ कि कैसे एक्चुअली में S H A algorithm work करता है। ऑलराइट, तो हम इसी वेबसाइट पे आ चुके हैं, tools dot super data science dot com slash blockchain in hash, ठीक है। ये एक ये वेबसाइट है एक, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। इस वेबसाइट में आपको जाना है और आपको अपना हैश बनाना है, ठीक है। तो आप इसमें कोई डेटा डालें और इन वेबसाइट में इन्होंने सिर्फ टेक्स्ट के फॉर्मेट में रखा हुआ चीज़ों को, तो मैं डाल के देखता हूँ, ठीक है। मैं लिखता हूँ this is just a test for S H A two fifty six, ठीक है। तो देखो क्या हुआ, इसका हैश बन चुका है। ये देखो, ये एक हैश बन चुका है। और अगर हम इसको ध्यान से देखें तो अगर मैं इसमें थोड़ा सा भी चेंज करूँगा, मान लो मैंने स्पेस ऐड कर दिया, तो देखो हैश उसका पूरा चेंज हो चुका है, ठीक है। और मैं दोबारा वापस जाऊँगा तो क्या हमको पुराना वाला हैश ही मिल रहा है जो टू थ्री ज़ीरो से स्टार्ट हो रहा है और सी फाइव पे ख़त्म हो रहा है। मान लो मैं इसको डिलीट करता हूँ और मैं उसको दोबारा पेस्ट करूँगा तो टू थर्ट टू थर्टी से चल रहा है और सी फाइव की तरफ चल रहा है। तो मतलब एक जो टेक्स्ट है उसका हैश जो है वो फिक्स ही रहने वाला है, ठीक है। तो ये बात होती है हमारी एस एच ए एल्गोरिथम की। आई होप आपको समझ में आया कि कैसे काम करता है। आ, इसका बैकएंड कैसे लिखा गया है, मतलब एल्गोरिथम क्या है वो आपको नहीं समझ में आएगा क्योंकि वो मैंने आपको बताया ही नहीं है, बट मैंने आपको चीज़ें यूज़ करना बताया कि इस वेबसाइट से आप चीज़ को यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो आई होप आपको समझ में आया कैसे एक हैश हमारा काम करता है। हम लोग क्या करते हैं, आ, हैश वगैरह जनरेट कर लेते हैं। और ये जो हैश है, ये जो हैश बनाया गया है ये एन एस ए वालों ने बनाया गया है। जो एल्गोरिथम काम करी है इसके पीछे वो N S A national security agency U S की है, उन लोगों ने इस एल्गोरिथम को बनाया हुआ है, ओके।
Understanding S H A basically किसी भी Hash एल्गोरिथम की कुछ कुछ ना इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स है जो हमको जाननी है। तो पहली कैरेक्टरिस्टिक्स है कि वन वे, एक ही वे है। मतलब अगर आपने किसी डॉक्यूमेंट से कोई Hash बना लिया तो आप Hash से डॉक्यूमेंट नहीं आ सकते। मतलब कि अगर आपने ह्यूमन का फिंगरप्रिंट ले लिया तो आप फिंगरप्रिंट से ह्यूमन को नहीं बता सकते, उल्टा ही नहीं जा सकते। तो there is only one way. तो ये इसकी पहली रिक्वायरमेंट है। सेकेंड रिक्वायरमेंट इज़ डिटर्मिनिस्टिक, मतलब कि अगर आपने लिखा वन टू थ्री तो वन टू थ्री का जो Hash होगा वो वो फिक्स रहने वाला है, आप चेंज नहीं करने होने वाला, तो that is determined. तीसरा होता है फास्ट कंप्यूटेशन। Hash एल्गोरिथम जो होते हैं वो फास्ट होने चाहिए, ये हम आगे भी देखेंगे इसके बारे में, फास्ट क्यों होनी चाहिए, बट चीज़ें हमारी काफ़ी फास्ट काम करनी चाहिए Hash एल्गोरिथम्स में, ठीक है। चौथा है एवलांचे इफेक्ट। एवलांचे इफेक्ट के लिए मैं आपको बताता हूँ क्या है ये। ये बेसिकली क्या है कि अगर आपने किसी डॉक्यूमेंट में थोड़ा सा भी चेंज किया, हल्का सा भी चेंज किया, तो क्या होगा, पूरा Hash चेंज हो जाएगा। जैसे मैंने आपको स्पेस ऐड करके दिखाया था, एक छोटा स्पेस ऐड किया मैंने, तो एक छोटे से स्पेस के चक्कर में पूरा Hash ही चेंज हो गया। That is called avalanche effect, जो कि होनी चाहिए Hash एल्गोरिथम्स में, ठीक है। और पांचवा इसका कि must must withstand with collisions, ठीक है। मान लीजिए कि वन टू थ्री नाम का एक Hash बन गया, ठीक है, बट किसी हैकर ने वन टू थ्री नाम का एक और डुप्लीकेट फाइल बना ली, ठीक है, तो दो फाइल के एक ही Hash हो जाएंगे, तो उससे काफ़ी सिक्योरिटी की प्रॉब्लम हो सकती है। हम आगे भी देखेंगे कैसे हो सकती है, और हैक वैक हो जा हो सकती हैं चीज़ें। तो इसको ना अवॉइड करने के लिए हम हमारा Hash एल्गोरिथम इतना केपेबल होना चाहिए कि कोलिजन्स को वो क्या कर दे, अवॉइड करवा दे। तो पांच हमारे पास रिक्वायरमेंट्स है, one way, deterministic, fast computation, avalanche effect and must withstand collisions, ठीक है। ये सारी बातें हमारी S H A two fifty six hash algorithms की, ठीक है।